इस वीडियो में हम जानेंगे एसएससी सीजीएल में आप कैसे अपने सिग्नेचर को अपलोड करेंगे, लाइव आप रीसाइज और रिसाइज करने के बाद कैसे अपलोड करेंगे, सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताएंगे गाइस। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं, मेरा 100% गारंटी है कि आसानी से आप अपने सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। फोटो आपको लाइव कैप्चर करना है, चाहे तो आप कैमरे के द्वारा स्कैन करके आप अपलोड कर सकते हैं, बट आपको सिग्नेचर इसमें जो डायमेंशन मांगी गई है सिक्स इंटू टू, वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, तो कैसे उसे रिसाइज करना है और उसके बाद कैसे अपलोड करना है, इसके बारे में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए और सर्च बार में आप टाइप कीजिए इमेज रिसाइजर एंड इसके बाद आपको एंटर करना है। आपको जो भी लिंक मिले उसे ओपन करना है, जो भी ऑप्शंस फर्स्ट मिले उसे आप ओपन कर लेना है। रिसाइज करने का ये ऑनलाइन बेस्ट तरीका है, आप ऑनलाइन आसानी से रिसाइज कर सकते हैं। तो हम ये लिंक ओपन करते हैं, अगर आपको ये लिंक मिल जाता है गूगल पे तो आप आसानी से इसे ओपन कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको इमेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अपना इमेज आप जहाँ पे भी रखें वहाँ पे जाइए, इमेज को सिलेक्ट कीजिए। इमेज सेलेक्ट करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से इमेज आ जाएगा। अब यहाँ बगल में आपको सेटिंग मिल जाती है, कौन कौन सी सेटिंग आपको करनी है। तो सबसे पहले डायमेंशन जो है उसे आप रहने दीजिए, क्योंकि हमको परसेंटेज में नहीं इसे रिसाइज करनी है। परसेंटेज करेंगे तो अलग हो जाएगा, डायमेंशन मांगी गई है तो हम डायमेंशन में यहाँ पे रिसाइज करेंगे। यहाँ पे हमको क्या करना है, पिक्सल जो है इसे हमको सेंटीमीटर में सेलेक्ट करना है। एंड यहाँ पे पहले इसे जो एक साथ मर्ज हुआ है इसे हम अनलॉक करते हैं और इसके बाद यहाँ जो विड्थ मांगा गया है ये सिक्स मांगा गया है, हमने यहाँ पे सिक्स लिख दिया। यदि आपका यहाँ पे टू नहीं आता है तो आप यहाँ पे टू लिखिए और लिखने के बाद यहाँ पे पॉइंट जीरो लिखिए। इसके बाद सेम इसी प्रकार यहाँ पे भी सिक्स इंटू जीरो इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पे डीपीआई थ्री कर सकते हैं या आप कम से कर सकते हैं, वो इसे थ्री हंड्रेड करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। देन आपको नीचे आना है, ये आपको सेटिंग नहीं करनी है, आपको यहाँ पर टारगेट करना है कि ये फाइल आपको कितने साइज में मिले। जैसे ये फाइल 10 से 20 केबी की साइज की मांगी गई है अपलोड करने के लिए। यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको डायमेंशन जो है वो साइज मिल जाती है, कितने साइज में आपको अपलोड करना है। अब यहाँ पे हमको डायमेंशन को मैनेज करनी है, इसका साइज जो है मेन फॉर्मेट की जो साइज है उसे मैनेज करनी है। तो हम यहाँ पे इसे 19 भी रख सकते हैं, चाहे तो आप 17 से रख सकते हैं, चाहे आप 20 रख सकते हैं। वैसे 20 से कम ही कीजिएगा, 20 मत कीजिएगा, 20 से ज़्यादा रहेगा तो अपलोड नहीं होगा। जो भी आप यहाँ पे टारगेट करते हैं साइज, उस टारगेट को यहाँ पे आप लिख लीजिए। इसके बाद आप यहाँ रीसाइज इमेज के बटन को क्लिक कीजिए। इसके बाद आपके सामने यहाँ पे प्रोसेसिंग का ऑप्शन मिलेगा और आपकी जो फॉर्मेट की फाइल थी वो यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा, जिसकी डायमेंशन और जिसकी साइज यहाँ पे मिल जाएगा। बगल में आपने जो आउटपुट साइज दिया है वो आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा, कितना आपने इसका साइज कन्वर्ट किया है, टारगेट किया है। तो ये साइज बन के आ चुकी है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है डाउनलोड इमेज का, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये इमेज आपको डाउनलोड हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हैं ये डाउनलोड हो गई है इमेज। अब इसे हम अपलोड करके आपको दिखाते हैं।
अपलोड करने के लिए आपको क्या प्रोसेस करना है, आना है अपने फाइल पे जहां से आप एसएससी सीजीएल की फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पे अपलोड इमेज का बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करनी है। इसके बाद फाइल को आपको सेलेक्ट करनी है, इसके बाद ओपन के ऑप्शन को क्लिक करना है। कुछ देर ये लोड लेगा, लोड होते ही आपके सामने ये आपकी जो फाइल है वो अपलोड हो जाएगा सक्सेसफुली। यहाँ पे आपको मैसेज मिल जाएगा कि सिग्नेचर अपलोडेड सक्सेसफुल। तो इस प्रकार से गाइस एसएससी सीजीएल के लिए सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। I hope कि गाइस आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।